शादी का सीजन है, शॉपिंग भी करनी है और कोरोना का भी डर है। ऐसे में आपको घबराने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। बिग ब्लिस है आपके साथ। अभी डाउनलोड करें बिग ब्लिस ऐप और सिर्फ दस मिनट में पाए अपना सारा सामान। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।
दलहनी फसलों की खेती को प्रोत्साहित करने के लिए सरकार जहां कई तरह की सहूलियतें दे रही है, वहीं उचित मूल्य दिलाने की नीतियों में खामियों से योजना को धक्का भी लग सकता है। खुले बाजार में प्रमुख फसल चना का दाम MSP के मुकाबले आठ सौ रुपये नीचे चल रहा है। मसूर को छोड़ बाकी दलहनी फसलों के मूल्य संतोषजनक नहीं हैं। दलहनी फसलों के कुल उत्पादन में चने की हिस्सेदारी लगभग पचास फीसद है। सरकारी एजेंसी की खरीद बिक्री नीति के चलते सिर्फ मुट्ठी भर किसानों को ही इसका लाभ मिल पा रहा है। दीर्घकालिक नीति के अभाव में दालों में आत्मनिर्भरता का दावा विफल हो सकता है। इसकी देखा-देखी छह हजार रुपये प्रति क्विंटल वाली मटर चार हजार रुपये के स्तर पर लुढ़क गई है। खुले बाजार में दालों की कीमतों में गिरावट से दलहन किसानों का उत्साह घट सकता है। सरकार की मौजूदा नीति तात्कालिक है, जो दलहनी फसलों की खेती की राह का रोड़ा बन सकती है। दरअसल सरकारी एजेंसी नेफेड पर नौ महीने के अंदर अपना स्टॉक खाली करने का दबाव रहता है। उसे हर हाल में बफर स्टॉक को बेचना पड़ता है। एजेंसी रोजाना टेंडर जारी करती थी, जिसे बुधवार से सप्ताह में तीन दिन कर दिया गया है। एजेंसी की इस कार्य प्रणाली से दाल की कीमतें मंडियों में और नीचे जा रही हैं। Bureau report, Market Times T V.